Hello everyone, welcome back to my channel. तो आज मैं आप लोगों के लिए लेके आई हूँ बहुत ही यूनिक सी रेसिपी। ये makke ki roti है और उसके साथ मैं भथुए के साग को मिला के इसकी roti तैयार करूँगी। और आप इस तरह से इस roti को बनाएँगे तो बहुत ही हेल्दी बनने वाला है। साथ ही एकदम बिल्कुल roti के जैसे ही पतली पतली तैयार होगी। प्लस क्या है कि ये टूटेगी भी नहीं। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ मैंने भथुआ का साग लिया हुआ है, इसको अच्छे से धो के वॉश कर लिया। इधर मकई का आटा लिया है। अब मैं इसमें ऐड कर दूँगी अजवाइन और यहाँ मैंने लिया है हरी मिर्च, लहसुन और अदरक। इसके बाद हम इसमें ऐड कर देंगे नमक। आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक को ऐड करिए। उसके बाद हम इसमें ऐड कर देंगे हाफ़ कप, आधा कटोरी, एक कटोरी मैंने मकई का आटा लिया था तो आधा कटोरी के लगभग मैंने आटा डाला है। इसके बाद इसी चॉपर में मैं साग को भी ऐड कर दूँगी थोड़ा कट करके और चॉप्ड कर लूँगी। तो आप देखिए बहुत ही फाइन चॉप्ड हुआ है ये, आप देख पा रहे होंगे। मैं दिखाती हूँ इसे उठा के। ये देखिए साग कितनी अच्छी से चॉप्ड हुई। इसके साथ साथ अदरक, लहसुन और हरी मिर्च भी चॉप्ड हो गई है। तो उसको हम इस तरह से इसमें मिक्स कर देंगे और सबसे पहले इसे अच्छी तरह से हम मिक्स कर लेंगे हाथों के सहारे से, सभी को एक साथ। इस तरह से आपको मिक्स कर लेना है और एक से दो मिनट के लिए आप थोड़ा ढककर छोड़ दें। उसके बाद बस धीरे धीरे पानी को ऐड करते हुए इसे गूँथें, क्योंकि बहुत ज़्यादा पानी ऐड करने से ये गीला हो जाएगा जल्दी से। तो धीरे धीरे पानी ऐड करें और अच्छा सा एक थोड़ा टाइट डो लगाना है और टाइट डो लगाने के बाद इसे रेस्ट करने के लिए आपको पाँच मिनट छोड़ देना है। उससे क्या होगा, डो सेट हो जाएगा और अपना ओरिजिनल तो जगह पे आ जाएगा जो आप roti जिस तरह से बनाते हैं उस तरह से। और ज़्यादा पानी डाल के अगर आप इसे गूँथ लेंगे तो फिर ये गीला हो जाएगा। तो यहाँ डो मैंने रेडी कर लिया है और ये देखिए मैं roti बना रही हूँ। इसकी छोटी छोटी लोइयाँ मैंने काट ली है और इस तरह से roti को बेल रहे हैं। roti को आपको बिल्कुल हल्के हाथों से बेलना है, जैसे आप नॉर्मल roti बेलते हैं उस तरह से नहीं बेलना है इसे, बिल्कुल हल्के हाथों से इसे हल्का हल्का प्रेस करते हुए इस तरह से बनाना है। आप मैं दिखाती हूँ, ये देखिए बिल्कुल एकदम पतला सा roti ये तैयार हो गया है। तवा को करना है गर्म, इस पर ऐड कर देंगे हम roti और एक साइड पक जाने के बाद दूसरे साइड से इसे फ्लिप कर देंगे, पलट देंगे, फिर दूसरे साइड से पलट देंगे हम। उसके बाद हम लेंगे बटर। तो मैंने ये कांटे वाली चम्मच में इस तरह से इसे ऐड कर लिया है, डाल दिया है। इसे लगाने में बहुत आराम होता है बटर। और चारों तरफ हल्का हल्का इस तरह से फैला देंगे। आप चाहे तो घी का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। उसके बाद उसी तरीके से दूसरे साइड भी हम इसे ऐड करेंगे, लगाएंगे बटर को। तो ये देखिए मैंने इसमें लगा दिया।
तो ये उसके बाद अच्छी तरह से अलट पलट के हमें roti को पका लेना है। तो ये मेरी मक्की की roti देखिए पककर रेडी हो चुकी है। तो वीडियो कैसी लगी मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। मेरी recipe को ट्राई कीजिएगा और वीडियो पसंद आई तो एक लाइक करिएगा। Thanks for watching.